राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है थप्पड़। बहू को कमरे में लेटा हुआ देख मोहिनी जी लगातार अपनी नई बहू रेनू का दरवाज़ा खटखटाए जा रही थी। जैसे ही बहू ने दरवाज़ा खोला, उसकी सास मोहिनी जी उस पर दहाड़ पड़ी, एसी का बिल क्या तेरा बाप भरेगा? कब से महारानी एसी चलाकर ठंडी ठंडी हवा खा रही है। अरे काम क्या तेरी माँ करेगी? अरे कभी अपने बाप के घर भी एसी चलाया है तूने? चल काम पर लग। माँ बेटी बहू के बाल पकड़ रसोई में धक्का देते हुए बोली, ये कोई आस की ही बात नहीं थी। जब से रेनू शादी होकर इस घर में आई थी, तभी से ही उसकी सास और उसकी ननद उसके साथ इस तरह की हरकत करती थी। दरअसल जब से रेनू इस घर में बहू बनकर आई थी, तब से ही मोहिनी जी और उनकी बेटी शिवानी किसी न किसी बात पर उसे परेशान करती रहती थी। कभी दहेज का ताना तो कभी उसके साथ घरेलू हिंसा, यहाँ तक कि कभी कभी तो दोनों माँ बेटी रेनू पर हाथ भी उठा देती थी। इतना सब होने के बाद भी रेनू ने कभी उन्हें पलट कर जवाब नहीं दिया। रेनू एक पढ़ी लिखी और समझदार लड़की थी। उसकी शादी मोहिनी जी के इकलौते बेटे देवेश के साथ हुई थी। देवेश भी अपनी माँ और बहन के सिखाए में रहता था। देवेश के पापा उनका अभी कुछ समय पहले ही देहांत हो चुका था। मोहिनी जी बहू को बिल्कुल भी चैन से जीने नहीं देती थी। हर समय उसे घर के कामों में नौकरों की तरह लगाकर रखती थी। नई नई शादी और सास ननद का लिहाज रखते हुए रेनू भी उन्हें कभी कुछ नहीं कहती। चुपचाप जिस काम को कहा उसी को कर लेती। अगर कभी रेनू गलती से भी किसी काम को मना कर देती, उसी दिन ही मोहिनी जी और उनकी बेटी शिवानी आते ही अपने बेटे को सिखा देती। कोई भी नुकसान हो जाता तो सीधे बाण मोहिनी जी बहू की तरफ फेंक देती। ये कम वक्त हमारे घर में जब से आई है तब से ही हर काम बिगड़ते जा रहे हैं। माँ जी, क्या हुआ? क्या गलती हो गई हमसे जो आप हर समय मुझे किसी न किसी बात पर जलील करती रहती हैं। जब से आई हूँ आप सबका प्यार जीतने की कोशिश कर रही हूँ। हमसे कोई गलती हो गई हो तो हमें माफ़ कर दो, लेकिन ये बार बार मेरे साथ गैरों जैसा बर्ताव मत करो। मैं अपना सब कुछ छोड़ छाड़ कर इस घर में आई हूँ। क्या मैं आप सबका थोड़ा सा प्यार और सम्मान पाने के भी काबिल नहीं हूँ?
आखिर हूँ तो इसी घर की बहू ही, फिर मेरे साथ ऐसा अन्याय क्यों? आंखों में आंसू लिए रेनू मोहिनी जी के पैरों को पकड़ते हुए बोली तो मोहिनी जी ने बहू को इतनी जोर से धक्का दिया कि उसका मुंह सोफे के पाई में जाकर लगा, जिसकी वजह से उसकी आंखें सूज गई। खबरदार जो मेरे पैरों को हाथ भी लगाया तो, तूने तो जिस दिन से इस घर में कदम रखा है उसी दिन से ही मुझे फूटी आंख नहीं सुहाती हो। मोहिनी जी रेनू की तरफ घूरते हुए बोली और वहां से अपने कमरे में चली गई। रोती हुई रेनू रसोई में चली गई और काम करने लगी। वो सब कुछ सह रही थी तो सिर्फ अपने माता पिता के खातिर, जिन्होंने उसे यही संस्कार दिए थे कि कभी शिकायत का मौका मत देना। ढेर सारे सपने संजोकर वो इस घर में दुल्हन बनकर आई थी, लेकिन यहाँ आकर तो उसे जिसके साथ सात फेरे लिए उसका भी प्यार नसीब नहीं हुआ। उसने भी आते ही पत्नी पर जुल्म ढाने शुरू कर दिए। पत्नी नहीं, जैसे पैरों की जूती हूँ, यही सोच सोचकर लगातार उसकी आंखों से आंसू बहे जा रहे थे। सास का दिया हुआ जख्म अभी भरा भी नहीं था कि ननद रसोई में आ पहुंची और रेनू के चेहरे को देखकर बहुत तेज हंसते हुए बोली, आज तो आपके चेहरे पर बहुत ही चमक आ रही है और ये सूजी हुई आंख तो बिल्कुल गजब ढा रही है। चलो खैर छोड़ो, जल्दी से मेरे लिए कॉफ़ी बनाकर मेरे कमरे में ले आना, मैं अपने कमरे में आराम कर रही हूँ। शिवानी कहकर अपने कमरे में चली जाती है। तभी रेनू के पापा का फोन आता है। फोन पर बात करते हुए देखे मोहिनी जी फिर से उस पर चिल्लाने लगी, महारानी रसोई में भी तुझे चैन नहीं है, बिना फोन के तो तुमसे कोई काम होता ही नहीं। रेनू बोली, वो माँ जी पापा का फोन है। अरे तेरा बाप क्या प्रधानमंत्री है, चल फोन रख, पहले काम कर, कब से मेरी बेटी कॉफी का इंतजार कर रही है। कहते हुए मोहिनी जी ने रेनू के हाथ से फोन छीनकर काट दिया। उधर रेनू के पापा सब सुन चुके थे। सास ननद के इस व्यवहार से रेनू बहुत ही परेशान थी। आज शाम जब देवेश ऑफिस से घर आया तो रेनू गिलास का पानी लेकर देवेश के सामने खड़ी हो गई। उसे देखते ही देवेश चिल्लाने लगा, कितनी बार कहा है तुमसे।
कि इस मनहूस शकल को लेकर मेरे सामने मत आया करो। देवेश रेनू को एक साइड धक्का देते हुए बोला। तो रेनू ने आज देवेश से पूछ ही लिया, देवेश ऐसी क्या गलती हो गई हमसे जो ना तो तुम ढंग से बात करते हो और माँ जी और दीदी भी मुझे हर समय टॉर्चर करती रहती है। सारे घर का काम करती हूँ, ना किसी को किसी बात का जवाब देती हूँ। यहाँ तक कि तुम्हारी माँ और बहन मुझ पर हाथ भी उठाती है। ऐसा कौन सा गुनाह कर दिया मैंने इस घर में आकर? रेनू थोड़े कड़क लहजे में बोली तो पीछे से मोहिनी जी कर्कश आवाज में बोली, गुनाह गुनाह पूछ रही है तू? अरे तुम्हारी वजह से हमारी इज्जत खराब हो रही है समाज में। दहेज में क्या लाई है तू? गरीब से गरीब लोग भी ऐसी टुच्ची शादी नहीं करते जैसे तेरे बाप ने की। अरे क्या कमी थी मेरे बेटे में? पढ़ा लिखा, अकेला, इतनी प्रॉपर्टी का मालिक है। द्वेष जितनी मेरे पापा की औकात है उतना तो दिया ही, और आप लोगों ने सभी सामान के दुगुने पैसे लिए थे। सब चीज तो लाई हूँ दहेज में, सिवाय एक गाड़ी के। उसमें भी आप लोगों ने शादी में ना जाने किस किस की सोने की अंगूठियां मंगवाई। आप लोगों ने ऊपर के ही खर्चे इतने बता दिए थे तो गाड़ी कहाँ से देते, इसलिए मैंने खुद गाड़ी को पापा से मना कर दिया। मोहिनी जी बोली, अच्छा तो महारानी तूने मना किया था अपने बाप से गाड़ी को? हाँ माँ जी, मैंने ही मना किया था। दो छोटी बहनें भी हैं मेरी, उनकी भी शादी में पैसा लगाना है। छोटी मोटी कंपनी में काम करते हैं मेरे पापा, फिर भी अपनी औकात से बढ़कर दिया है। पैसों का पेड़ नहीं लगा हुआ है हमारे घर में। देखो तो जरा माँ, आज कितनी जुबान निकल रही है तुम्हारी इस नई नवेली बहू की। उस दिन तो माँ आपने इसकी आंख फोड़ी थी, आज इसका पूरा हुलिया ही बदल दो। रेनू की ननद शिवानी कमर पर हाथ रखते हुए बोली। पीछे से देवेश भी रेनू पर भड़कते हुए बोला, अगर अब की बार एक शब्द भी मुंह से निकाला तो तेरा वो हाल करूंगा कि सारी जिंदगी याद रखोगी। दो कौड़ी की औरत, तेरी हमारे सामने बोलने की कोई औकात नहीं है। तेरी औकात सिर्फ एक नौकरानी जैसी है। मेरे इस घर में तुझे रहने को जगह मिल रही है, अगर ज्यादा बोली तो इस घर से धक्के मारकर निकाल दूंगा, समझी तू? हाँ, नहीं रहना मुझे भी तुम जैसे नीच लोगों के साथ जो बहू को बहू नहीं नौकरानी समझते हैं और हर समय उसे दहेज के लिए टॉर्चर करते हैं। आज रेनू भी द्वेष को आंखें दिखाते हुए बोली, तेरी ये मजाल कि तू मेरे सामने ऊंची आवाज में बात करे, देख तुझे मैं अभी बताता हूँ। द्वेष भागता हुआ कमरे में गया और अपनी बेल्ट उठा लाया और रेनू का मुंह भीजते हुए बोला, बहुत कैंची की तरह जुबान निकल रही है ना तेरी। कहते हुए जैसे ही रेनू पर बेल्ट उठाई तभी अचानक रेनू के मम्मी पापा बेटी के ससुराल पहुंच गए। अपनी बेटी की ऐसी हालत देखे रेनू की मम्मी का खून खौल उठा और उन्होंने दामाद के बाल पकड़कर एक जोरदार थप्पड़ उसके मुंह पर खींच दिया। तेरी इतनी हिम्मत कि तू हमारी मासूम बच्ची पर हाथ उठाए। तभी द्वेष की मां अपने बेटे को बचाने को जैसे ही आगे बढ़ी तभी एक जोरदार थप्पड़ रेनू ने अपनी सास के गाल पर जड़ दिया। थप्पड़ इतनी जोर का लगा कि मोहिनी जी सोफे पर जा पड़ी। अपनी मां को पीटते हुए देखे द्वेष फिर से रेनू की तरफ हाथ उठाकर चला तो अब की बार रेनू के पापा ने पास ही पड़ी बेल्ट दामाद के खींचकर मारी। बेल्ट लगते ही द्वेष कांप उठा। ससुर का ऐसा विकराल रूप देखे दामाद के होश उड़ गए। अपनी माँ और भैया को पिटते देखे शिवानी तो वहां से खिसकने लगी। तभी रेनू ने टांग उलझाकर वहीं गिरा दिया। तुम कहाँ चली ननद रानी, अभी तो तुम्हारा भी नंबर बाकी है, तुमने भी कुछ कम जुल्म नहीं ढाए हैं हम पर। तब तक पुलिस भी वहां पहुंच चुकी थी, क्योंकि रेनू के पापा ने वहां का माहौल देख सबसे पहले पुलिस को फोन कर दिया था। पुलिस को देख मां बेटे की आंखें फटी की फटी रह गई, पूरा बदन पसीने से लथपथ हो गया। रेनू ने पति सास ननद द्वारा किए गए सभी अत्याचार और बार बार दहेज के लिए टॉर्चर करना सब पुलिस के सामने बता दिए। पति और सास ननद तीनों रेनू के पैर पड़कर बुरी तरह गिड़गिड़ाने लगे, हमें माफ कर दो, आगे से कभी तुम्हें टॉर्चर नहीं करेंगे, तुम्हें घर की नौकरानी नहीं बहू बनाकर रखेंगे, बस एक बार हमें माफ कर दो। दोनों माँ बेटी रेनू के आगे नाक रगड़ते हुए बोली, हाँ रेनू, हमें माफ कर दो एक बार, हमें जेल नहीं जाना, हमें बचा लो, अब कभी गाड़ी नहीं मांगूंगा, कभी तुम पर हाथ नहीं उठाऊंगा और मैं तुम्हारा पति हूँ, तुम मेरे बिना यहाँ अकेली क्या करोगी। कहते हुए द्वेष भी रेनू के पैरों में लेट गया। तीनों के तीनों ने रेनू के आगे घुटने टेक दिए। रेनू बोली, तुम जैसे लोगों पर विश्वास कर मौका देना सबसे बड़ी गलती है और वो गलती मैं नहीं करूंगी, क्योंकि मैं तुम लोगों को अच्छी तरह से जान चुकी हूँ कि तुम सब कितने बड़े ड्रामेबाज हो। और रही बात यहाँ रहने की, तो मुझे तुम जैसे पति के साथ नहीं रहना जिसके अंदर अपने पत्नी के लिए जरा सा भी मान सम्मान ना हो। अरे तुमने तो मुझे हमेशा इस घर में अपनी पैर की जूती समझा था और तुम्हारी माँ बहनें इस घर की नौकरानी, बहू और पत्नी का कभी दर्जा तो तुम लोगों ने मुझे दिया ही नहीं था। जब जी चाहा तभी हाथ साफ कर लेते थे तीनों माँ बेटे मुझ पर। अब अपने हर एक अत्याचार का बदला लूंगी मैं तुमसे। कहते हुए रेनू ने तीनों को पुलिस के आगे धक्का दे दिया। ले जाओ इन्हें यहाँ से और खूब जोरदार स्वागत करना कि इन्हें अपने बुरे कर्म बार बार याद आए। तीनों को पुलिस पकड़ कर ले गई। अपने ही कर्मों की सजा आज उन्हें जेल की सलाखों के पीछे मिल रही है। रेनू की मम्मी और पापा रेनू को वहां से अपने घर ले गए। रेनू पढ़ी लिखी समझदार लड़की थी। आज वो एक बैंक में जॉब कर अपने पैरों पे खड़ी है और अपने मम्मी पापा के साथ अपनी जिंदगी जी रही है। तो दोस्तों, आशा करती हूँ ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। और इस कहानी पे आप लोगों की क्या राय है comment करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।